हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी आपकी अच्छे से चल रही होगी। साथियों, आज एंड हो चुका है 2023 का और आप लोग प्रवेश कर चुके हैं नए ईयर में, और ईश्वर से प्रार्थना है कि ये नया साल आपका सिलेक्शन वाला साल हो, आप एक अच्छे पद पर जाएं और उस पद को सुशोभित करें। इसी कड़ी में साथियों हम लोग बात करेंगे यहाँ पे जो bpsc अभ्यर्थी हैं, जो खासकर बिहार अभ्यर्थी हैं और वो स्टेट पीसीएस का तैयारी कर रहे हैं, तो उनके पास एक बहुत ही शानदार मौका है। चूँकि 70th BPSC आपका 30 सितंबर को होने वाला है और उससे पहले अगर आपको बम्पर पदों पे एसडीएम का वैकेंसी मिल जाए, और अगर एग्ज़ाम की बात करें तो अगर आप बिहार में देखेंगे तो जो लोग बिहार दरोगा की तैयारी करते हैं, एग्ज़ाम वैसा है कि वो लोग भी फाइट कर सकते हैं इसमें, तो इससे बेहतर ऑप्शन आपके पास क्या होगा। तो जी हाँ, यहाँ पे जो jpsc भर्ती है यानी झारखंड पीसीएस की, उसका हम लोग बात करने वाले हैं। और यहाँ पे एसडीएम की सीट जो है वो 207 पद है। अब इतने बड़े पद पे आप बिहार में कभी नहीं देखे होंगे वैकेंसी एसडीएम पद के लिए, और ना ही कभी आएगा इतना बड़ा पद पे बिहार में। तो आइए यहाँ पे हम लोग सिलेबस भी देखेंगे, कितना सिलेबस कितना आसान है। देखने के बाद आपको बिल्कुल लगेगा कि ये फॉर्म नहीं चुकना चाहिए, आपको ज़रूर भरना चाहिए। और यहाँ पे 70th BPSC से पहले आपके पास मौका होगा एसडीएम बनने का। तो आइए इस नोटिस को हम लोग देख लेते हैं और सिलेबस को भी समझेंगे। यहाँ पे सबसे पहले तो सीटों की जानकारी ले लीजिए ताकि ये एक मोटिवेशन का काम करे आपका। और इससे ज़्यादा मोटिवेशन आप जब सिलेबस देखेंगे तो अगर लगेगा कि आपको अरे ये तो bpsc से बहुत आसान है, मैं क्यों नहीं कर सकता हूँ, और आप ज़रूर करेंगे। यहाँ पे देखिए झारखंड प्रशासनिक सेवा, यानी जहाँ से आपको एसडीएम और एसडीओ बनाए जाते हैं, यानी उप समाहर्ता भी इसको बोला जाता है अलग अलग स्टेट में। तो यहाँ पे 207 पद। अब आप देखेंगे bpsc, जबकि झारखंड की अपेक्षा इसमें ज़्यादा सीटें आती हैं, तो यहाँ 207 कभी आपको पद नहीं मिलेगा। इवन आपने देखा कि 2-3 जो bpsc लगातार हुई उसमें एक भी एसडीएम की सीट नहीं मिला है। तो ये 207 जो पद है ये बहुत बड़ा अपने आप में मायने रखता है, जो कि प्रशासनिक सेवा में है आपका एसडीएम बनने का मौका है। जिनका डीएसपी बनने का मौका है तो 35 सीट। और किसी भी स्टेट पीसीएस में यही जो दो पदें होती है ये सबकी चॉइस होती है। तो 207 पदों पर यहाँ पे एसडीएम का पद है। और बाकी यहाँ पे देखेंगे तो झारखंड कारा सेवा का 2 है, झारखंड वित्त सेवा का यहाँ पे 56 है, 6 है आपका प्रोबेशन सेवा से, आ, श्रम सेवा का देखेंगे तो 14 है, और शिक्षा सेवा का यहाँ पे देखेंगे यानी जहाँ से जिला शिक्षा पदाधिकारी बनते हैं 10 है, सहकारिता सेवा का 8 है यहाँ पे, और झारखंड उत्पाद सेवा का 3 है, और झारखंड गृह रक्षा वाहिनी का 1 है। टोटल 342 वैकेंसी है। अब आइए यहाँ पे जब सिलेबस देखेंगे तो हम लोग बताएंगे NOTIFICATION के लिए, चूँकि ये रोस्टर भेजा जा चुका है और इतने पदों पर NOTIFICATION आपका इसी महीने में आ रही है, जनवरी में, मिड जनवरी के पहले आपके पास एक सप्ताह के अंदर ही ये वैकेंसी आ जाएगी। तो आइए सिलेबस को देखिए।
तो हम लोग वैकेंसी को NOTIFICATION के माध्यम से ही ये जो क्या सिलेबस होता है इसका झारखंड पीसीएस का, ये लोग हम लोग देखेंगे। और चूँकि ये अभी रेगुलर भर्ती इसमें नहीं आती है, जैसा पहले bpsc का आपने देखा होगा कि कंबाइन करके वैकेंसी आती थी, तो अभी भी झारखंड पीसीएस का वही हाल है। लेकिन अभी जो सुधार हुआ है तो बोला गया कि हर साल वैकेंसी आएगी, लेकिन आपको इस मौके से मतलब है ये रेगुलर आती है कि नहीं आती है, आपको कुछ नहीं करना है। इसमें जो नई भर्ती आ रही है आपका 200 पद है जो एसडीएम का, जिसमें देखेंगे ग्रेड पे इसका होता है तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। शैक्षणिक तो आपका ग्रेजुएशन होता है सिंपली। और यहाँ पे हम लोग प्रीलिम्स की बात करेंगे कि प्रीलिम्स में क्या क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखिए यहाँ पे प्रीलिम्स की बात करें तो यहाँ पे दो पेपर होते हैं, जीएस पेपर वन और जीएस पेपर टू, और दोनों ऑब्जेक्टिव एग्जाम होता है आपका। अब देखिए इसमें सिलेबस है ना, bpsc का जो सिलेबस है उसमें मेंशन जो रहता है उसमें क्लियर मेंशन नहीं है कि किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आएंगे। इवन यहाँ पे आपका सब्जेक्ट तो छोड़ दीजिए, एक एक टॉपिक मेंशन है कि आपका इस टॉपिक से इतने क्वेश्चन आएंगे और उससे ना एक कम होगा ना एक ज़्यादा होगा। अब यहाँ पे नीचे देखेंगे तो 100 क्वेश्चन होते हैं प्रत्येक पेपर में, दो पेपर होता है और दो दो सौ नंबर का होता है, चार सौ पेपर नंबर आपका प्रीलिम्स होता है यहाँ पे, और दो दो घंटे का समय मिलता है दोनों पेपर के लिए अलग अलग से। यहाँ पे देखेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ सिलेबस देखने के बाद आपको बिल्कुल मोटिवेट होंगे यहाँ पे आप, और फॉर्म भरने के लिए ज़रूर यहाँ पे आपको मैं सजेस्ट करूँगा। तो यहाँ पे 400 नंबर के आधार पे यहाँ पे होता है। अब देखिए यहाँ पे सिलेबस देख लीजिए, जो GS paper one, GS paper two है प्रीलिम्स का। तो पेपर वन यहाँ पर देखेंगे तो 200 नंबर का ये होगा आपका, और 2 घंटे के यहाँ पे आपको समय भी दिया जाएगा, और ईच क्वेश्चन के लिए आपको यहाँ पे 2 मार्क्स दिए जाएंगे। और यहाँ पे candidate will have to answer the all the question यहाँ पे, ठीक है। अब देखिए हिस्ट्री में बात करें तो एंशिएंट हिस्ट्री से आपका 5 क्वेश्चन, मेडाइवल से 5 और मॉडर्न से 5, ये फिक्स है आपका 15, 1516 नहीं होगा, यानी 15 ही रहेगा क्वेश्चन, 14 भी नहीं होगा। उसके बाद से यहाँ पे देखेंगे तो ज्योग्राफी रहेगा आपका, जिसमें आपका ये चैप्टर रहेगा general geography, physical geography, economical geography. यहाँ पे क्वेश्चन भी मेंशन कर दिया है किससे कितना रहेगा, और 10 क्वेश्चन यहाँ से भी रहेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस, यहाँ पे 10 क्वेश्चन आएगा, जिसमें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से 4, ये सभी मेंशन यहाँ पे किए गए हैं topic. Economics and sustainable development से सतत विकास से 10 क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे। इसमें भी टॉपिक क्लियर मेंशन है आपका, इसी टॉपिक से क्वेश्चन आएगा। तो आपको ज़्यादा अब यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर दरोगा का भी आप तैयारी करते हैं अच्छे से, तो क्योंकि bpsc लेवल का इसका क्वेश्चन होता ही नहीं है। साइंस टेक का यहाँ पे 15 क्वेश्चन रहेगा, और यहाँ पे देखेंगे तो झारखंड स्पेशल आपका 10 क्वेश्चन आएगा। तो 10 क्वेश्चन तो कोई मायने नहीं रखता है यहाँ पे। चलिए अभी इसको इग्नोर करते हैं 10 क्वेश्चन को। नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर्स 15 तो bpsc के लिए भी आप लोग पढ़ते हैं, और ये सारे जो टॉपिक पर बताएं ये सारे bpsc के लिए भी पढ़ते हैं, बिहार दरोगा के लिए भी हमने पढ़ते हैं। तो अगर बिहार दरोगा का भी जो अभ्यर्थी है इस पेपर को अटेंड कर सकता है।
उसके बाद यहाँ पे आपका ह्यूमन राइट्स, इन्वायरमेंटल, ये सभी तो आपको पढ़ना ही है bpsc के लिए, बिहार दरोगा के लिए, तो वो पंद्रह क्वेश्चन है यहाँ से। तो सौ में अभी तक आपने यहाँ पे देखा कि नाइन्टी क्वेश्चन जो है वो आपका कॉमन है बिहार दरोगा और bpsc से। इसके लिए अलग से आपको मेहनत करना ही नहीं है। ये दस क्वेश्चन हो गया झारखंड स्पेशल। अब जीएस पेपर टू है जो वो झारखंड स्पेशल है। तो देखिए ये भी मल्टीपल चॉइस है। और यहाँ पे आपको कट ऑफ की बात करें हम लोग तो दोनों चार सौ नंबर का होता है, तो मिला करके अगर आप सिक्सटी फाइव क्वेश्चन इसमें सॉल्व कर लेते हैं ना तो आपका श्योर है और मेरिट इसके बेसिस पे बनता नहीं है, आपका सिलेक्शन यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा मेंस के लिए। और पैंसठ क्वेश्चन यहाँ पे दोनों से मिला करके आपको करना है, तो दोनों से मिला करके आप सिक्सटी फाइव क्वेश्चन नहीं सिक्सटी फाइव परसेंट यहाँ पे करना होता है। तो इजीली आप लोग यहाँ पे सिक्सटी फाइव परसेंट सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चन। और इसमें भी अगर झारखंड स्पेशल की बात करें तो आपके पास समय रहेगा इतना कि आप आसानी से अगर कोई इसका बुक भी स्पेशल लेके पढ़ सकते हैं या यूट्यूब के माध्यम से भी आप लोगों को बहुत सारी जानकारी मिल जाएंगी। अब जैसे कुछ टॉपिक यहाँ पे कॉमन भी है, जैसे मुंडा शासन व्यवस्था, यानी मुंडा विद्रोह हम लोग bpsc में भी पढ़ते हैं, तो कुछ कॉमन टॉपिक है और कुछ को एक्स्ट्रा समय देना है। अब आपको पास इतना मौका है दो सौ सात पदों पर एसडीएम बनने का, तो आप इतना भी तो मेहनत कर ही सकते हैं, क्योंकि जीएस पेपर वन के लिए आपको अलग से मेहनत करना ही नहीं है, केवल इसी के लिए मेहनत करना है। और इसमें भी ज़्यादा मेहनत नहीं करना है क्योंकि दोनों मिला करके आपको कट ऑफ पार करना है, ना कि सिंगल सिंगल। तो ये हो गया। और मेंस की बात करें तो मेंस में आपको कोई वहाँ का झारखंड स्पेशल का समस्या ही नहीं है। आप जो bpsc में पढ़ते हैं वही आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, वहाँ पे अलग-अलग पेपर होते हैं, तो उसका अलग से टॉपिक पे अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो वीडियो बना देंगे। बाकी आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि इतना शानदार मौका है एसडीएम बनने का, इसको ना चुके, इसको ज़रूर भरिएगा आप फॉर्म। इसी वीक आ रहा है फॉर्म और दो सौ सात पदों के लिए एसडीएम का इसमें आप दावेदारी है, तो उसमें आप जनरल से फाइट कर सकते हैं। तो अब जब डिटेल्स में वैकेंसी आएगी तो उसमें जनरल का सीटें मेंशन रहेगा कि दो सौ सात में जनरल की कितने सीटें हैं। तो एक शानदार मौका होने वाला है बिहार के bpsc अभ्यर्थियों के लिए सत्रहवीं से पहले। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेंस का सिलेबस आप, आपको चाहिए तो मेंस का सिलेबस भी बता दूंगा। और इतना क्लियर समझ लीजिए कि मेंस में आपको झारखंड स्पेशल का कोई लफड़ा नहीं है, आप यहाँ पे इजीली जो जनरल टॉपिक्स होते हैं उसी आधार पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बाकी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहें और एक बार फिर आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। और ईश्वर करे कि आपका ये नया साल खाली ना जाए, आप सिलेक्शन लें और समाज में नए बदलाव के साथ आगे बढ़ें। धन्यवाद।